दोस्तों नमस्कार, आज हम बात करेंगे स्ट्रॉबेरी की खेती के बारे में और ये एक ऐसा एग्री बिजनेस है जिसमें आप कमाएंगे लाखों रुपए। तो आज मैं डिटेल से स्ट्रॉबेरी की खेती के बारे में आपको बताने वाला हूँ। नमस्कार सर।
नमस्कार।
सर, आपका हमने बहुत ही ज़्यादा नाम सुना है स्ट्रॉबेरी की खेती में और आप बहुत ही सालों से कर रहे हैं, तो जो सामने से हमारे किसान भाई देख रहे हैं उन्हें आप अपना एक छोटा सा परिचय दीजिए।
मेरा नाम कुलदीप सिंह, गांव एचवाड़ा डिंगर, तहसील संभल, जिला संभल, यूपी का रहने वाला हूँ।
जी। तो सर, ये जो आप स्ट्रॉबेरी की खेती कर रहे हैं ये कितने समय से कर रहे हैं?
ये तो सन अट्ठानवे।
अच्छा, 98 से कर रहे हैं।
जी जी।
तो अभी जो आपने स्ट्रॉबेरी लगाई हुई है अपने खेत में, ये कितना बड़ा खेत है आपका?
ये छः एकड़ से कुछ थोड़ा ज़्यादा है।
ज़्यादा है। अच्छा, ठीक है। तो सर, इसकी खेती के बारे में आज हम विस्तार से जानेंगे कि भाई इसकी खेती किस तरीके से की जाती है और इससे कितना मुनाफा कमाया जा सकता है। तो इसकी जो प्लांट होते हैं वो किस टाइम पे इसकी प्लांटेशन की जाती है?
इसकी प्लांटेशन सितंबर के लास्ट वीक, पच्चीस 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 सितंबर के बाद और अक्टूबर के पहले वीक।
सितंबर। अच्छा जी। तो ये जो पौधा आता है, क्या इसकी नर्सरी तैयार करनी पड़ती है या कहीं से ये खरीद के आता है?
नहीं, इसकी जो है अपने यहाँ तो नर्सरी संभव नहीं है।
जी।
ये महाबलेश्वर के पास में आ, कुछ एरिया है जो पहाड़ी एरिया हिल टाइप, तो वहाँ का जो टेम्परेचर है वो इसके लिए सूट करता है काफ़ी।
अच्छा जी। जी।
ना ज़्यादा गर्मी है वहाँ, ना ज़्यादा ठंड है। तो
तो इसकी खेती, जैसे आपने कहा ठंड ना ज़्यादा गर्मी, तो ये ठंड की ही फसल है या गर्मी में भी की जा सकती है?
नहीं, ये फसल तो ठंड की है।
अच्छा, तो ये विंटर वेकेशन में।
इसका टेम्परेचर जो है, हाँ, पंद्रह पंद्रह टेम्परेचर से पच्चीस टेम्परेचर के बीच में अगर टेम्परेचर रहता है तो बहुत बढ़िया है इसके लिए।
जी। तो फ्रूटिंग होती रहेगी, ऊपर गया नीचे गया तो गड़बड़ हो जाएगी।
हाँ हाँ हाँ, वो उसके बाद में तीस पैंतीस चला जाएगा तो फ्रूटिंग तो होगी, लेकिन साइज छोटा हो जाएगा।
जी। अच्छा, अभी जैसे मैं देख रहा हूँ ये हमारा एक पौधा है स्ट्रॉबेरी का, तो ये लगभग कितने रुपए का वहां से मिल जाता है नर्सरी से?
ये इस साल जो प्लांट मिला वो दस रुपए के रेट में मिला।
अच्छा, दस रुपए के रेट में एक पौधा मिला है। और एक बीघे में लगभग कितने पौधे लगाए जाते हैं?
एक बीघे में लगभग साढ़े चार हजार प्लांट लगता है।
साढ़े चार हजार प्लांट। तो ये मान के चलें हम कि लगभग पैंतालीस हजार के पौधे लग जाएंगे अगर हम वहां से मंगाते हैं।
जी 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 जी।
बाकी का आपने जो <coughs> यहाँ पे farming की हुई है ये बहुत ही हाई टेक्निक पे आप कर रहे हैं, जैसे मल्चिंग आपने किया हुआ है, इसका क्या बेनिफिट है सर?
मल्चिंग से फ्रूट गंदा नहीं होता और सर्दियों में जो है जब ठंड होती है तो उस टाइम जो टेम्परेचर है अंदर का बेड का वो बना रहता है, ना ज़्यादा ठंडा होता है ना ज़्यादा गर्म होता है।
जी। हाँ जी। अच्छा, और जी, और मैं देख रहा हूँ ये आपने तार भी लगाए हुए हैं, हर बेड पे थोड़ी थोड़ी दूरी पे तार है, इसका क्या फायदा है?
ये जो है ऊपर से जो है इसे कवर करते हैं नाइट में,
किस वजह से?
ठंड ज़्यादा ना पड़े।
अच्छा, मतलब ज़्यादा ठंड हो गई तो भी प्रॉब्लम है।
हाँ हाँ तो भी प्रॉब्लम है।
जैसे मान लीजिए हमारे यहाँ पे टेम्परेचर नौ आठ तक पहुँच जाता है।
हाँ माइनस में भी हो जाता है कभी कभी, कुछ टाइम ऐसा आता है तो उसे जो है ठंड से बचाने के लिए इसे ऊपर से कवर करते हैं।
जी। जो पाला पड़ रहा है वो डायरेक्ट इस पे ना जाए, तो डेली का ये काम रहता है इसके अंदर।
हाँ जी जी। हाँ डेली का।
अच्छा, तो बाकी का जो खर्चा है, जैसे मल्चिंग का आपने बताया, बेड का बताया, तो वो लगभग कितना हो जाता होगा एक बीघे में?
इसमें मल्चिंग का जो खर्चा है लगभग बत्तीस सौ से पैंतीस सौ रुपये पर बीघे के हिसाब से तो नीचे की मल्चिंग का खर्चा आता है।
जी।
और जो तार है अपना वो लगभग पैंतीस वो पैंतीस सौ से लेकर चार हज़ार की रेंज में ही तार पर बीघे में लगता है।
अच्छा, पर बीघे में।
और ऊपर वाली जो पेपर है वाइट वाला, इसका खर्चा थोड़ा बढ़ जाता है।
जी। इसका बढ़ जाता है, इसका डिपेंड करता होगा मोटाई के ऊपर।
हाँ ये कॉस्टली है, मोटाई और कॉस्टली है।
ठीक है। तो इसकी हार्वेस्टिंग कब से शुरू हो जाती है, तुड़ाई कब से शुरू कर देते हैं?
ये नवंबर के महीने में।
नवंबर के, सितंबर 25 में लगाया, एक डेढ़ महीने बाद ही शुरू शुरुआत हो जाती है।
हाँ हाँ पैंतालीस पैंतालीस दिन के अंदर जो है हार्वेस्टिंग पर आ जाता है।
जी। तो इस बार जैसे आपने जब इसकी हार्वेस्टिंग शुरू की तो उस टाइम पे क्या रेट था सर
उस टाइम इसका साढ़े छः सौ रुपये के लगभग रेट।
जब शुरुआत की आपने?
जी जी।
और उसके बाद डाउन भी गया कितना?
हाँ धीरे धीरे डाउन होता होता अब जो है चार सौ रुपये की रेंज पे आ गया।
चार सौ रुपये का बॉक्स कितने केजी का होता है?
जी जी। ये लगभग सवा दो के जी।
अच्छा, सवा दो केजी के आसपास का होता है। एक बीघे में लगाई से लेके तुड़ाई तक पूरा हार्वेस्टिंग, उसमें कितना टोटल खर्चा आ जाता है?
जी। इसमें लगभग एक लाख के लगभग खर्चा आ जाए।
लमसम आपने इसमें लेबर भी लगा दिया, सारा कुछ लगा दिया।
जी जी। हाँ हाँ लेबर भी है, प्लांट भी है, मल्चिंग भी है, सब लगा।
जी। और आमदनी की अगर हम बात करें?
आमदनी तो वैसे कोई ऐसा फिक्स वो है नहीं, लेकिन फिर भी जो है लगभग लगभग ये दो लाख के लगभग जो है एक बीघे से निकाल सकते हैं।
अच्छा, एक बीघे से, एक बीघे से दो लाख रुपए हम निकाल सकते हैं, सर ने बताया। और एक लाख का खर्चा टोटल हमें आ जाएगा, जैसे मल्चिंग हो गया, प्लांट्स हो गया, लेबर का खर्चा आ गया, बॉक्स हो गया, सारी चीजें काटने के बाद में। तो एक बीघे से एक लाख मुनाफा आराम से, एक लाख रुपए का मुनाफा आराम से हो सकता है।
जी जी, हो सकता है।
और अगर रेट सर हाईएस्ट चले गए ऊपर, कितने हाईएस्ट हो जाते हैं ये?
तो कुछ नहीं कह सकते कितना जाएगा।
तो कुछ नहीं कह सकते, बम्पर पैदावार हो सकती है।
जी।
तो अभी जैसे सर आप तुड़ाई करके ले जा रहे हैं, तो लगभग इसकी जो तुड़ाई होती है क्या वो डेली करनी पड़ती है?
पर डे पर डे होती है।
अच्छा, तो आप अपने <coughs> पूरे छह एकड़ की एक ही बार में डेली करते हैं या कुछ आपने पैचेस बनाए हुए हैं कि भाई इतना आज करेंगे उतना कल करेंगे?
नहीं, आधे में आज करेंगे, आधा कल करेंगे।
अच्छा, तीन एकड़ आज, तीन एकड़ कल, तो वो रोटेशन।
हाँ। और ये जब हाँ और ये जब तक ये जनवरी का महीना रहेगा तब तक, उसके बाद में टोटल ही एरिया की रोज करनी है।
जी। अच्छा, टोटल एरिया की रोज करनी, क्यों उस टाइम प्रोडक्शन ज़्यादा हो जाती है?
हाँ हाँ बढ़ जाएगा।
अच्छा, फरवरी में प्रोडक्शन ज़्यादा हो जाएगा। और ये सर प्रोडक्शन कब तक चलेगा आपका?
ये मार्च के बाद भी अप्रैल में भी चल सकता है।
अच्छा।
दस दस दिन या पंद्रह दिन कभी कभी जब मौसम बढ़िया रहता है, ठंड ज़्यादा पड़ती है लंबे टाइम तक, तो ये जो है अप्रैल में भी जो है।
जी। हाँ जी। तो कहने का मतलब ये है स्ट्रॉबेरी वाले किसान के लिए अगर ठंड ज़्यादा पड़ेगी तो उसका अच्छा मौसम रहेगा।
हाँ, इसके लिए ठंडा ठंडा ही टेम्परेचर चाहिए इसे।
अब सर हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं इसमें क्या-क्या सावधानियां हमें रखनी चाहिए। जैसे मैं देख रहा हूँ कि आपके कुछ पौधे नीचे से पीले पड़ रहे हैं पत्ते, उसका क्या रीजन है?
हाँ, ये ये जो पुराना पत्ता होता है वो गल जाता है, तो वो हटाना पड़ता है साइड से।
अच्छा, मतलब सारे पेड़ों की तुड़ाई करनी पड़ेगी?
हाँ हाँ हाँ, पत्ता इसका हटाना पड़ता है जो पुराना पत्ता।
तो ये, जी, ये होता किस वजह से है?
ये इसका टाइम पूरा हो जाता है, जो जो फ्रूटिंग के साथ पत्ता निकल के आता है, जब उसकी फ्रूटिंग हो गई तो वो शाखा पुरानी हो जाएगी उसकी।
जी। अच्छा,
उसके बाद उसे हटाएंगे तो नई शाखा ऊपर को फिर निकल के आएगी।
तो जी, एक बीघे से सर कितनी प्रोडक्शन हो जाती है, कितने बॉक्सेस हमें मिल सकते हैं?
तो बॉक्स का कोई निश्चित तो वो है नहीं, ये तो कम ज़्यादा हो सकता है, हज़ार से लेकर पंद्रह सौ बॉक्स हमें आसानी से मिल सकते हैं।
जी। आसानी से। अच्छा, तो सर जो सामने से हमारे किसान भाई देख रहे हैं, आप उनसे स्ट्रॉबेरी के बारे में क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि आप तो बहुत समय से कर रहे हैं और आपको इसकी हर छोटी-छोटी बातों का पता है।
नहीं, स्ट्रॉबेरी जो है कोई ऐसा वो नहीं है, बहुत बढ़िया फसल है किसान के लिए।
जी। जी।
अगर किसान मन से करता है, सही तरीके से करता है, जानकारी सही लेकर करता है, तो इसमें काफ़ी मुनाफा लिया जा सकता है।
अभी मान लीजिए सर किसी किसान भाई को आपकी वीडियो देख के ये काम शुरू करना है, खेती करनी है, अभी तो टाइम निकल गया, नेक्स्ट ईयर वो प्लान करता है, तो क्या आपके पास में ये सारी चीज़ें उपलब्ध हो जाती हैं?
जी जी।
क्योंकि छोटा किसान नहीं मंगा सकता इतनी दूर से ये सारी चीज़ें।
जी जी। नहीं, हमारे पास देखो मल्चिंग का भी हमारा काम है, मल्चिंग भी मिल जाएगी और बॉक्स भी जो इसका है वो भी अवेलेबल है, और जो प्लांट है प्लांट भी मंगवा सकते हैं अगर किसी को।
अच्छा, ठीक है। जी, मंगवा सकते हैं जब आपका आता है उसी के साथ में सारी चीज़।
जी जी जी।
तो किसान साथियों, आपने देखा कुलदीप जी से आप मिले और सर ने सारी चीज़ें बताई स्ट्रॉबेरी की खेती के बारे में। बहुत ही मुनाफे की खेती है। अगर आप ये खेती करना चाहते हैं तो आप कुलदीप जी के नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं। इनके पास में इसकी सारी चीज़ें अवेलेबल है, क्योंकि ये 98 से इसकी खेती कर रहे हैं और बहुत अच्छे से एक्सपीरियंस है, बाकी बहुत बड़े लेवल पे करते हैं, तो हर चीज़ इनके पास में उपलब्ध है। आप उनके नंबर पे संपर्क करके जानकारी ले सकते हैं। प्लांट्स चाहिए, प्लांट्स आप इनके साथ में मंगा सकते हैं, मल्चिंग पेपर या मल्चिंग शीट, कुछ भी जो आपको चाहिए स्ट्रॉबेरी से रिलेटेड सब चीज़ सर के पास में मिल जाएगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।